शिवराज सिंह चौहान साहब, मेरी आपको चुनौती कि आपके बच्चे हिंदी माध्यम की स्कूल से पढ़े हैं, मुझे, मुझे पता है वो कहाँ से पढ़े हैं। एक बच्चा तो सिम्बायोसिस से पढ़ रहा है, क्या हिंदी माध्यम में परीक्षा दी उस बच्चे ने? मैं आपसे पूछ रहा हूं। हमारे बच्चे जाए हिंदी माध्यम में और शिवराज सिंह चौहान के बच्चे अमेरिका, लंदन की यूनिवर्सिटियों में पढ़े, बड़े-बड़े विश्वविद्यालयों में पढ़े, अंग्रेजी माध्यम की स्कूलों में पढ़े। सारा ज्ञान है हम लोगों के लिए, सारा ज्ञान है मध्यम आय वर्गीय परिवारों के लिए, निम्न आय वर्गीय। और क्यों करते हैं पता आपको ये बात? ताकि हम उनके बराबर नहीं बैठ सके, उनसे आंखों में आंखें डाल के सवाल नहीं पूछ सके। खुद के बच्चे पढ़ रहे हैं लंदन में, एक बच्चा पढ़ रहा है अमेरिका में, बड़े-बड़े विश्वविद्यालयों में अंग्रेजी माध्यम से पढ़ते हैं और यहाँ पे हमको अंग्रेजी का बखान कर रहे हैं। मैं उनको कहना चाहूंगा, जो भी लोग ये सवाल पूछते हैं, पहले अपनी मार्कशीट और अपने बच्चों की मार्कशीट रखें कि ये मेरी मार्कशीट हिंदी माध्यम की मैं रख सकता हूं, शिवराज जी मेरे में है वो कलेजा, और ये मेरे बच्चों की मार्कशीट है हिंदी माध्यम में सरकारी स्कूलों की, और फिर हम आपसे चर्चा करेंगे। आप खुद गुरुजी बैंगन खाए दूजन को उपदेश। तो ये, ये इस तरह की बातें देश के बच्चों को, देश के मिडिल इनकम ग्रुप के परिवारों के बच्चों को, लोअर इनकम ग्रुप परिवारों के बच्चों को आगे बढ़ने से रोकने की प्रक्रिया है ये। उनको आगे, क्योंकि जैसे ही वो अंग्रेजी माध्यम में पढ़ेंगे उनके पास पढ़ने का लिटरेचर ज़्यादा होगा, जो ही वो पढ़ने का लिटरेचर ज़्यादा होगा उनके पास अपॉर्चुनिटीज़ खुलेगी, अपॉर्चुनिटीज़ खुलेगी तो उनको पता लगेगा कि सही मुद्दा देश में बेरोजगारी का है। सही मुद्दा ये नहीं है कि कपड़ों के कलर देख के व्यक्तित्व का मैं विश्लेषण कर लूँ। सही मुद्दा शमशान और कब्रिस्तान का कंपैरिजन नहीं है, सही मुद्दा स्कूल और कॉलेजों का कंपैरिजन का है, सही मुद्दा देश के यूनिवर्सिटी और अमेरिका की यूनिवर्सिटी के कंपैरिजन का है, शमशान और कब्रिस्तान के कंपैरिजन का नहीं है। तो पता लगेगा। तो ये इनकी एक, एक मोडस ऑपरेंडी है। हिंदी माध्यम से हिंदी माध्यम, मैं हिंदी माध्यम से जीवन भर पढ़ा हूं, कोई, कोई गलत नहीं है, पर क्या हिंदी माध्यम के बच्चे हम अंग्रेजी नहीं पढ़े? क्यों नहीं पढ़े भाई? क्यों नहीं पढ़े हम? क्यों नहीं पढ़े? मैं ये पूछना चाहता हूं। हमारे लिए scale, scope of future growth बढ़ता है अंग्रेजी माध्यम से, अंग्रेजी की किताब पढ़ने से, तो क्यों नहीं पढ़े हम? मैंने जीवन की सारी परीक्षाएं हिंदी में, हिंदी में लिखी, तो इसका मतलब ये थोड़ी कि मैं अंग्रेजी से नफरत करूं, जो भी अंग्रेजी बोले उसको कहूं इसको कुछ नहीं आता। क्यों नहीं है? मैं तो सीखना चाहिए मुझे। और आपको जान के ताज्जुब होगा कि जो हमारी सर्विस इंडस्ट्री बूम की, जो लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन के बाद देश की जो मिडिल क्लास बूम की, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की नीतियों के बाद जो देश में एक नया वर्ग बना जिसको हम मिडिल इनकम ग्रुप कहते हैं, वो क्यों बना? क्योंकि हमारे पास इंग्लिश अंडरस्टैंडिंग और इंग्लिश स्पीकिंग पॉपुलेशन थी।
जिसने उस सर्विस इंडस्ट्री को अपना अपना मैन पावर सप्लाई करी और वो सर्विस इंडस्ट्री बूम करी। और जिसका नतीजा ये हुआ कि देश में सिलिकॉन वैली, देश में नए नए टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हुए, जिसका नतीजा ये हुआ कि दुनिया में कहीं भी सॉफ्टवेयर का नाम आता है तो लोग यही कहते हैं कि हिंदुस्तान का होगा व्यक्ति। दुनिया में कहीं पे आईटी सर्विस का नाम आता है, भले वो कैलिफोर्निया हो, इजराइल हो या दुबई हो, दुनिया में कहीं नाम आता है कि ये टेक्नोलॉजी है तो बोला है बंदा हिंदुस्तान का होगा। और अब हम, आप हमको वापस पुराने पाषाण युग में पहुंचाना चाहते हो और खुद के बच्चों को अंग्रेजी बुलवाते हो। खुद खुद के बच्चे अंग्रेजी में बात करते हैं, अंग्रेजी माध्यम में पढ़ते हैं, और गरीब का बच्चा, मिडिल क्लास का बच्चा अंग्रेजी में नहीं पढ़ना चाहिए, वो सरकारी स्कूल में जाए।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.